हेलो फ्रेंड्स, आज वर्कशॉप में ओनली fan के capacitor की मदद से एलईडी लाइट का ड्राइवर बनाना सीखेंगे। Street light जो होता है, flood light होता है, उसका जो यदि ड्राइवर ख़राब हो चुका है तो हम ओनली fan के capacitor की मदद से हम उसका ड्राइवर बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। और यदि आप भी अपने Street light का ड्राइवर बनाना चाहते हो तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखना। यदि आप इस वीडियो को आधा देखने के बाद यदि आप अपना Street light का ड्राइवर बनाते हो, उसके बाद यदि आपका एलईडी ख़राब हो जाता है तो इसके ज़िम्मेदारी मैं नहीं लूँगा। ये मेरा एलईडी लाइट है, जैसा कि आप देख रहे हो, इसी का जो ड्राइवर है वो ख़राब हो चुका है। तो अब हम इसका ड्राइवर बनाएंगे इस capacitor की मदद से। ये इसका ड्राइवर है और ये अभी आउटपुट नहीं दे रहा है। तो इस इतना बड़ा ड्राइवर की जगह पर हम इस capacitor और इस रेक्टिफायर की मदद से हम एक ड्राइवर बनाएंगे। ड्राइवर बनाने के लिए हमें दो तीन बातों का ध्यान रखना होगा। तो जो भी ड्राइवर होता है उसके पीछे में या फिर कहीं पे उसके बॉक्स पे कहीं पे लिखा हुआ रहता है इनपुट और आउटपुट वोल्ट। आपको इसके इनपुट पे ज़्यादा भी ध्यान नहीं देखना है, इस पर आउटपुट वोल्टेज और आउटपुट करंट पे ध्यान देना है। ये आपको माइंड में रखना है ये कितना वोल्ट है, थर्टी थ्री से थर्टी नाइन वोल्ट इसका आउटपुट वोल्ट है। इसका एम्पियर जो है आप देख सकते हो वन पॉइंट फाइव एम्पियर है और डीसी में है क्योंकि ये एलईडी लाइट जो है वो डीसी पर चलता है। तो आपको इस दोनों को माइंड में रखना है, ध्यान में रखना है। अब जो हम ड्राइवर बनाएंगे तो उसका जो आउटपुट होना चाहिए वो thirty nine sorry thirty three से लेकर थर्टी नाइन वोल्ट के आसपास होना चाहिए और वन पॉइंट फाइव एम्पियर के आसपास होना चाहिए या फिर इससे कम ही होना चाहिए। और मेरे पास अभी दो capacitor है, एक टू टू माइक्रोफैराड का, एक टू पॉइंट सॉरी एक टेन माइक्रोफैराड का, इसी से हम बनाएंगे। और ये मेरा रेक्टिफायर है। यहाँ पे जो रेक्टिफायर आप देख सकते हो, यहाँ ये जो डायोड है, डायोड के एक साइड एक वाइट कलर का कलर रहता है, बैंड रहता है। तो इस इस टाइप से हम रेक्टिफायर बना सकते हैं जैसा कि आप देख रहे हो। और यहाँ पे इसका चार पॉइंट आता है, इस इस दोनों में ये आउटपुट आएगा मेरा, ये मेरा पॉजिटिव होगा, ये मेरा निगेटिव होगा और इस दोनों हम एसी का सप्लाई देंगे। अभी मैंने आपको बता दिया कि रेक्टिफायर में किसमें हम इनपुट सप्लाई देंगे एसी का और किसमें हमें पॉजिटिव निगेटिव आउटपुट सप्लाई मिलेगा डीसी के लिए। तो चलिए हम सबसे पहले क्या करेंगे, जहाँ पे हम एसी का सप्लाई देंगे रेक्टिफायर में, वहाँ पर हम capacitor के किसी एक वायर को कनेक्ट कर देंगे, क्योंकि ये जो capacitor है वो एसी capacitor है, इसमें पॉजिटिव निगेटिव नहीं होता है। तो हम किसी capacitor के किसी भी एक वायर को रेक्टिफायर के किसी भी एक पिन पर कनेक्ट कर देंगे जहाँ पे हमको एसी सप्लाई देना है। यहाँ पे दो पॉइंट है हमें एसी सप्लाई देने के लिए, किसी भी पॉइंट पर कनेक्ट कर देंगे।
ये जो मेरा बल्ब है इसमें लगा देते हैं।
अब हम क्या करेंगे, इस ये जो एलईडी लाइट है इसको हम इसमें कनेक्ट करेंगे।
चलिए ये आप देख सकते हो पॉजिटिव पॉजिटिव लगाना है और नेगेटिव को नेगेटिव लगाना है। तो ये जो मेरा है, ये मेरा पॉजिटिव है, पॉजिटिव को पॉजिटिव लगा देंगे
इसमें आपको ध्यान रख के जोड़ना होगा, capacitor सॉरी एलईडी लाइट का जो पॉजिटिव है उसे रेक्टिफायर के पॉजिटिव पिन पर जोड़ना है और led light का जो निगेटिव है वो रेक्टिफायर के निगेटिव पिन पर जोड़ना है।
और नेगेटिव को नेगेटिव लगा देंगे, ये लगा देंगे। अब अब जो हमें सप्लाई देना है, इस दोनों हमें टू ट्वेंटी वोल्ट एसी का सप्लाई देना है। और आप और आप एक बात का ध्यान रखो, जब भी आप इस इसमें पावर सप्लाई दो तो पहले एलईडी वाले पहले हमेशा इसको इसमें कनेक्शन कर दो, उसके बाद टू ट्वेंटी वोल्ट का एसी का सप्लाई दो।
इससे कनेक्शन हो चुका है। अब हम इसमें 220 वोल्ट का एसी सप्लाई देंगे।
यदि आप पहले इसमें देते हो तो आपका खराब हो जाएगा।
तो 220 वोल्ट का एसी सप्लाई जो देंगे, यहाँ पे आप देख सकते हो इसमें दो वायर है जिसमें हम 220 वोल्ट का एसी सप्लाई देंगे और यहाँ पे भी हमें दो पिन है।
ये जो है मेरे ये टू ट्वेंटी वोल्ट एसी का सप्लाई है, इसको हम इसमें लगाते हैं।
तो ये किसी भी एक वायर को हम रेक्टिफायर के इस पिन पर लगा देंगे जहाँ पे हमें एसी सप्लाई देना था, और इसके दूसरे दूसरे वायर जो बचा हुआ है ब्लैक कलर का उसे हम रेक्टिफायर पे लगा देंगे, सॉरी capacitor पे लगा देंगे। देख सकते हो ये इसका बहुत ही सिंपल कनेक्शन है।
अब हम इसे सेंड देते हैं ताकि आपको साफ साफ दिखे।
इस तरीका से आप ड्राइवर बना सकते हो।
आप देख सकते हो मेरा जो ड्राइवर है वो बन के तैयार हो चुका है और ये बहुत ही सिंपल तरीका है आपको एलईडी लाइट का ड्राइवर बनाने के लिए।
आप देख सकते हैं इसका कनेक्शन कैसे किया गया है। ये जो टू ट्वेंटी वोल्ट का सप्लाई है इसको इसमें लगा के दूसरा जो वायर है इसमें लगा दिया और capacitor की मदद से यहाँ पर लगा दिया।
मैं आपको फिर से इसका कनेक्शन बता दे रहा हूँ।
ये जो दोनों इसमें आउटपुट हो गया।
जो 220 वोल्ट का एसी सप्लाई आएगा, उसमें से एक वायर जो है वो capacitor पर लगेगा और उसका दूसरा वायर जो है रेक्टिफायर के एक एसी पिन पर लगेगा।
अब हम इसमें पावर सप्लाई देंगे। आपको एक एक बात का हाँ हमेशा से ध्यान रखना है, आपको एक बात का हमेशा ध्यान रखना है। सबको सबसे पहले आपको सर्किट को पहले एलईडी को लगा देना है, इसमें लगा देना है, उसके बाद ही आपको इसका सप्लाई देना है, ये आपको हमेशा ध्यान रखना है।
और capacitor का जो दूसरा वायर है वो रेक्टिफायर के दूसरे पिन पर लगेगा जिसमें हम एसी का सप्लाई देंगे और जो दो पिन बच जाएगा रेक्टिफायर का जिसमें हम पॉजिटिव और निगेटिव आउटपुट लेंगे, उसमें हमें एलईडी लाइट का पॉजिटिव को पॉजिटिव में और निगेटिव को निगेटिव में लगा देना है।
उसके बाद मैं आपको वोल्टेज किस तरीके से चेक करते हैं वो मैं आपको बताऊँगा।
ये सिंपल, बहुत ही सिंपल कनेक्शन है, जैसा कि आप देख सकते हो। मेरा एलईडी लाइट का ड्राइवर जो है वो बन के कंप्लीट हो चुका है, लेकिन यहाँ पे हमें एक चीज़ का ध्यान ज़रूर रखना है। जब भी आप इसमें एसी का सप्लाई देते हो, जब भी आप देते हो, उससे पहले आपको एलईडी लाइट का वायर को जोड़ देना है। पहले आप एलईडी, सॉरी, पहले आप 220 वोल्ट का सप्लाई दे दो, उसके बाद यदि आप एलईडी लाइट लगाते हो तो आपका जो लाइट है वो कभी भी ख़राब हो सकता है। किसी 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 कंडीशन में नहीं ख़राब होता है, वो मैं अभी आपको आगे बताऊंगा। लेकिन जब मैं आपको ये सलाह दे रहा हूँ, जब भी आप इसमें 220 वोल्ट का सप्लाई देते हो तो सप्लाई देने से पहले आप जो एलईडी लाइट है उसका, सॉरी, एलईडी लाइट जो है उसका वायर को इसमें कनेक्ट कर दो, उसके बाद ही आप इसमें 220 वोल्ट का सप्लाई दो। ये जो एलईडी लाइट का ड्राइवर है उसे मैंने आपको बनाना तो सिखा दिया, लेकिन आप इसका लाइट का जो इंटेंसिटी है वो आप देख सकते हो, ये बहुत ही अच्छे से नहीं चल रहा है। एक्चुअली ये जो लाइट है वो जितना लाइट करना चाहिए उतना लाइट ये अभी नहीं कर रहा है। तो सबसे पहले हम इसका वोल्टेज देखेंगे और करंट देखेंगे कि कितना इनपुट वोल्ट और आउटपुट वोल्ट देख रहा है, दे रहा है ये ड्राइवर। तो आपको जब भी इनपुट वोल्ट और आउटपुट वोल्ट चेक करना है, आपको ड्राइवर बना के इसका वोल्टेज नहीं चेक करना है, आपको इस लाइट को लगा के तब आपको वोल्टेज चेक करना है। और क्यों आपको लाइट को लगा के वोल्टेज चेक करना है वो भी अभी मैं आपको बताऊंगा, सारा चीज़ आपको मैं आपको इस वीडियो में क्लियर कर दूंगा। तो सबसे पहले आप देखो इसमें जो एसी सप्लाई आ रहा है, जो घर से हम 220 वोल्ट का सप्लाई दिए उसमें सबसे पहले मैं आपको एसी वोल्ट चेक करके दिखा दे रहा हूँ। आप देख सकते हो 239 वोल्ट आ रहा है, यानी कि प्रॉपर वोल्ट आ रहा है, इसमें सही इनपुट वोल्ट प्रॉपर आ रहा है। तो चलिए अब हम इसका आउटपुट वोल्ट मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ। जहाँ पर जो पॉजिटिव और निगेटिव लगा हुआ है एलईडी लाइट में, वहाँ पर मैं आपको इसका वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ ये कितना वोल्ट आ रहा है। देख सकते हो ये थर्टी वोल्ट दिखा रहा है, थर्टी वोल्ट माइनस थर्टी दिखा रहा है, क्योंकि प्रोब जो है उल्टा लगा हुआ है, पॉजिटिव को निगेटिव और निगेटिव को पॉजिटिव में लगा हुआ है, इसलिए माइनस दिखा रहा है, लेकिन ये थर्टी वोल्ट दिखा रहा है। लेकिन इसका जो ड्राइवर है उस पर क्या लिखा हुआ था, थर्टी थ्री से लेकर थर्टी नाइन वोल्ट तक। अभी हम क्या करेंगे, मल्टीमीटर को साइड में रखते हैं और ये जो फैन का capacitor है ओनली टू माइक्रोफैराड का है, इसका कैपेसिटी बहुत ही कम है, तो इसके जगह पे हम बड़ा capacitor लगाएंगे, टेन माइक्रोफैराड का capacitor लगा के देखते हैं। ये जो मेरा capacitor है इसे हम फ्रिज में से निकाले हैं और ये टेन माइक्रोफैराड का capacitor है, इस capacitor को हम इसके जगह पर लगा के देखेंगे। उसके बाद मैं आपको इसका वोल्टेज भी चेक करके दिखाऊंगा, इसका इस लाइट का इंटेंसिटी भी दिखाऊंगा और इसका करंट भी दिखाऊंगा, सारा चीज़ मैं आपको चेक करके दिखाऊंगा। अभी हम सिंपली क्या करेंगे, capacitor को निकाल के हम दूसरे capacitor को लगाएंगे। तो यहाँ पे जो capacitor वो चार्ज रहता है तो आप इसे शॉर्ट कर दो, नहीं तो आपको इलेक्ट्रिक शॉक लग सकता है।
तो हम ये जो capacitor है इसका हम दोनों वायर को निकाल देंगे और ठीक उसी तरह उसी दोनों पिन पे हम इस capacitor को लगा देंगे। और यहाँ पर पॉजिटिव निगेटिव का कोई कोई मामला नहीं है, आप किसी भी वायर को किसी में लगा सकते हो। तो पहले हम इसे सोल्डिंग कर देते हैं, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। तो अब हम इसमें टू ट्वेंटी वोल्ट का सप्लाई देंगे जो घर से आता है। तो चलिए हम इसमें सप्लाई दे चुके हैं। आप इसका लाइट देख सकते हो, ये बहुत ही अच्छा से लाइट कर रहा है। पहले जिस टाइप से लाइट कर रहा था जब छोटा capacitor लगाए थे उसके कंपेरिजन में ये बहुत ही अच्छा लाइट कर रहा है, यानी कि फुल लाइट में ये ग्लो कर रहा है, इसका इंटेंसिटी बहुत ही अच्छा है। अब हम इसका वोल्टेज और करंट चेक करके देखते हैं। इसके ड्राइवर के ऊपर में जितना वोल्टेज लिखा हुआ था उतना वोल्टेज और उतना करंट दे पा रहा है या फिर नहीं दे पा रहा है। तो हम इसका वोल्टेज चेक करने के लिए सबसे पहले हम मल्टीमीटर को लाएंगे यहाँ पे और मल्टीमीटर को ला के उसका हम वोल्टेज चेक करेंगे। तो मल्टीमीटर को डीसी के रेंज पर डाल देते हैं, उसके बाद हम इसका वोल्टेज और करंट चेक करेंगे। और जब भी आप इसका इस ड्राइवर का आउटपुट वोल्ट और करंट चेक करते हो तो उस समय में ये जो एलईडी लाइट है वो लगा हुआ होना चाहिए, और वो क्यों लगा हुआ होना चाहिए वो भी मैं आपको आगे वीडियो में क्लियर कर दूंगा। मैं आपको इस वीडियो में सारा चीज़ क्लियर कर दूंगा कि किस तरीक़ा से हमें इस एलईडी लाइट का ड्राइवर बनाना है। अब देख सकते हो अभी हम इसका वोल्टेज चेक कर रहे हैं तो minus thirty two thirty two show हो रहा है, क्योंकि पूरा उल्टा है इसीलिए माइनस शो हो रहा है, और वोल्टेज जो है वो थर्टी टू वोल्टेज दे रहा है। और ये जो ड्राइवर है इसका, इस एलईडी लाइट का जो ड्राइवर था उसके ऊपर लिखा हुआ था थर्टी थ्री से लेकर थर्टी नाइन वोल्ट तक, तो इससे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है, उससे थोड़ा सा कम है, लेकिन एलईडी लाइट जो है उसका जो इंटेंसिटी है बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छे से लाइट कर रहा है। तो आपको थोड़ा सा वोल्टेज कम है तो उससे आपको लेना लेना देना नहीं है, आपको उस सिर्फ इसका इंटेंसिटी से मतलब है। और ये जो लाइट है वो बहुत ही अच्छे समय तक, इसका जो लाइफ है बहुत ही लंबे समय तक होना चाहिए, इससे आपको मतलब है। तो हम अब, अब मैं आपको इसका वोल्टेज चेक करके दिखा दिया, लगभग इसके इससे थोड़ा सा कम आ रहा है। अब मैं आपको इसका करंट चेक करके दिखाता हूँ, मेजर करके दिखाता हूँ। तो करंट को मेजर करने के लिए हमको जो है मल्टीमीटर को सीरीज में लगाना होगा। तो हम क्या करेंगे, इसके इस वायर को इसमें से निकाल दिए हैं और दूसरा एक दूसरे वायर को इसमें हम सोल्डिंग कर देंगे। और दूसरे वायर को सोल्डिंग करने के बाद हमें इस मल्टीमीटर को इस दोनों वायर के बीच में लगाना होगा, क्योंकि जब भी हम करंट को मेजर करते हैं तो हमें मल्टीमीटर को उसके बीच में यानी कि सीरीज में लगाना होता है। सबसे पहले हम मल्टीमीटर के प्रोब को चेंज करेंगे, क्योंकि मल्टीमीटर में करंट को मेजर करने के लिए दूसरा स्थान दिया रहता है, दूसरा पिन रहता है उसका उसका प्रोब को हम चेंज कर दिए और अब हम इसके वायर को इसमें कनेक्ट कर देंगे। तो मल्टीमीटर के एक प्रोब में हम इस वायर को कनेक्ट कर देंगे और मल्टीमीटर के दूसरे प्रोब में इस वायर को कनेक्ट कर देंगे। और जब भी आप इस वायर को कनेक्ट करते हो तो आप ध्यान रखना इसमें एसी सप्लाई होना नहीं होना चाहिए, मतलब कि इसमें जो वायर का सप्लाई दिया हुआ है वो बंद होना चाहिए, नहीं तो आपको इलेक्ट्रिक शॉक लग सकता है। तो चलिए अब हम इसमें कनेक्ट कर दिए हैं। अब चलिए हम सप्लाई देते हैं इसमें, और सप्लाई देने के बाद देखते हैं हम इसमें जो है करंट है वो कितना करंट आ रहा है। अभी हम इसमें सप्लाई दे चुके हैं। चलिए मैं आपको इसका करंट चेक करके दिखा देता हूँ। अभी जीरो पॉइंट फाइव नाइन आ रहा है। इसका जो करंट है वो भी अभी कम आ रहा है, क्योंकि ये जो लाइट है, सॉरी ये जो ड्राइवर है इसके ऊपर लिखा हुआ वन पॉइंट फाइव एम्पियर है। इस ड्राइवर के ऊपर लिखा हुआ वन पॉइंट फाइव एम्पियर होना चाहिए करेंट, लेकिन वो जो है मैक्सिमम करेंट है वो, तो उससे आपको उससे आपको ध्यान नहीं देना है। आप जब भी लाइट बनाते हो तो लाइट बनाने के बाद आपको आपको ये देखना है कि ये जो लाइट है उसका इंटेंसिटी कितना अच्छा हो रहा है। यदि आपका लाइट है मैक्सिमम इंटेंसिटी पर जल रहा है, बहुत ही अच्छा जल रहा है, तो आप उसे छोड़ दो। और ये जो अभी लाइट ब्लिंक कर रहा है, एक्चुअली में अभी ब्लिंक नहीं कर रहा है, मतलब कि यदि आप देखोगे नंगे आँख से तो आपको ब्लिंक करता हुआ नहीं दिख रहा है, लेकिन ये जो कैमरा है उस इस ब्लिंकिंग को सेंस कर ले रहा है, इसलिए आपको कैमरा में ओनली ब्लिंक करता हुआ दिख रहा है। तो इस ब्लिंकिंग को बंद करने के लिए आप यहाँ पे इस, इस दोनों पॉइंट के बीच में आप एक छोटा सा डीसी capacitor लगा सकते हो, जो 25-30 वोल्ट का होना चाहिए, 50 वोल्ट के आसपास का होना चाहिए। आप इसे उसके बीच में लगा सकते हो। उसके बाद ये जो ज़रा जो भी ब्लिंक कर रहा है वो भी ब्लिंक करना बंद कर देगा। मुझे लग रहा है आप जो इस ड्राइवर को बनाना सीख गए होंगे कि आप इस एलईडी लाइट का जो ड्राइवर है वो किस तरीक़ा से बना सकते हो, आप अच्छे से सीख गए होंगे। लेकिन आपको इसका जो वोल्ट चेक करना है उस पर आपको ध्यान दे, ध्यान देना है। आप ऐसा नहीं करना है आपको कि आप पहले ड्राइवर बना लिए, आप उसका वोल्टेज चेक कर लिए और वोल्टेज चेक करने के बाद आप इसका एलईडी लाइट को लगा लगा रहे हो। यदि आप ऐसा कभी भी करते हो तो आपका एलईडी लाइट जो है वो कभी भी ख़राब हो सकता है, उसका गारंटी मैं नहीं लूँगा। इसीलिए अब मैं आपको बार बार बता रहा हूँ, जब भी आप ये ड्राइवर बनाते हो तो पहले इस एलईडी लाइट को इस इसमें लगा दो और लगाने के बाद बाद में आप इसमें टू ट्वेंटी वोल्ट का सप्लाई देना। और अभी मैं आपको दोनों का वोल्टेज भी चेक करके दिखा दे रहा हूँ। जब हम इसमें एलईडी लाइट लगाए थे तभी कितना वोल्ट आ रहा है आ रहा था, और अभी हम जब इस एलईडी लाइट को निकाल देंगे तब इसमें कितना वोल्ट आएगा और करंट आएगा वो अभी मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ, जब हम इस एलईडी लाइट के सॉरी इस एलईडी लाइट को इस ड्राइवर में नहीं लगाते हैं तब इसमें कितना वोल्टेज रहता है, और जब हम इस एलईडी लाइट को इसमें लगा देते हैं तब कितना वोल्टेज रहता है। तो अभी हम इस एलईडी लाइट को इस ड्राइवर में लगा लगा दिए हैं और इसमें हम टू ट्वेंटी वोल्ट का भी सप्लाई दे दिए हैं। और चलिए अब अब मैं आपको इसका वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ अभी कितना वोल्ट आ रहा है। जब ये एलईडी लाइट लगा हुआ है तो इसका जो आउटपुट आ रहा है इस ड्राइवर का वो मैं अभी आपको पहले दिखाता हूँ। इस, इस पर प्रोब जो है इसका हम चेंज कर लेते हैं क्योंकि अभी करंट पे था ये, तो वोल्टेज पे अभी हम डाल दिए हैं डीसी पे। तो अभी आप इसका वोल्टेज देख रहे हो थर्टी टू वोल्ट आ रहा है और अभी निगेटिव नहीं आ रहा है क्योंकि प्रोब को अभी हम सही लगाएँ, पॉजिटिव को पॉजिटिव में और निगेटिव को निगेटिव में। तो अभी थर्टी टू वोल्ट आ रहा है, ओनली थर्टी टू वोल्ट। अब हम क्या करेंगे, ये जो एलईडी लाइट है उसका उसका वायर को निकाल देते हैं और अब हम इसमें टू ट्वेंटी वोल्ट का सप्लाई देंगे। अब आप इस L E D light sorry ये जो led driver है आप उसका इस ड्राइवर का आप वोल्टेज देखो, ये देख सकते हो टू ट्वेंटी फाइव वोल्ट आ रहा है। तो आप अपने खुद दिमाग में सोचना, यदि आप 220 वोल्ट पर डायरेक्ट इस एलईडी लाइट को लगाते हो, ये जो एलईडी लाइट है वो ओनली 39 वोल्ट के आसपास पे वर्क करने वाला है। इस पर यदि आप डायरेक्ट लगाते हो तो आपका एलईडी लाइट का क्या हाल होगा आप समझ सकते हो। ऐसा क्यों हो रहा है वो भी मैं आपको बता दे रहा हूँ। ये जो capacitor है, capacitor में जब हम वोल्टेज देते हैं तो वो अपने अंदर में एनर्जी को स्टोर कर लेता है, रख लेता है, क्योंकि ये 440 वोल्ट का capacitor है तो वो एनर्जी स्टोर कर लेता है। और एनर्जी स्टोर करने के बाद जब आप बाद में इस एलईडी लाइट को लगाओगे तो वो अचानक से हाई करंट जाएगा, हाई वोल्टेज जाएगा और इसके कारण आपका जो एलईडी लाइट है वो ख़राब हो जाएगा। और आप इसका करंट अभी देख रहे हो, मैं आपको इसका करंट अभी चेक करके दिखा रहा हूँ, ये जीरो पॉइंट सिक्स समथिंग आ रहा है और ये स्पार्क भी कर रहा है, आप देख सकते हो। यहाँ पे इसे जब हम टच करते हैं तो वो स्पार्क करता है, सिर्फ और सिर्फ इसे capacitor के कारण। ये जो capacitor है वो हाई एनर्जी स्टोर कर लेता है और अचानक से जब हाई करंट और वोल्टेज को फॉलो करेगा एलईडी में तो एलईडी आपका ख़राब हो जाएगा, क्योंकि ये कम वोल्ट और कम करंट पर चलने वाला एलईडी है। तो हेलो फ्रेंड्स, यदि आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है, मेरे वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिलता है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। धन्यवाद।